कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा ने Haryana News से खास बातचीत में कांग्रेस पर जोरदार प्रहार किया है। मूलचंद शर्मा ने कहा कि कांग्रेस पार्टी का जन्म ही भ्रष्टाचार से हुआ है। दूसरों को भ्रष्टाचारी बताने से पहले कांग्रेस को खुद अपने गिरेबान में झांक कर देखना चाहिए।
मतदान की तारीख जैसे जैसे नजदीक आ रही है वैसे वैसे ही तमाम पार्टियां चुनाव प्रचार में पूरी जान झोंक रही हैं। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ कैबिनेट मंत्री हैं मूलचंद शर्मा, इनसे हम जान लेते हैं। मंत्री जी, किस तरीके का चुनाव प्रचार अब चल रहा है?
अंतिम पड़ाव है और पच्चीस मई को वोट गिननी है कि सभी कार्यकर्ता अपने अपने जो बूथ हैं, शक्ति केंद्र प्रमुख है, उस पर काम में लगे हुए हैं और ये स्कीम ज्यादा से ज्यादा वोट निकालने और बूथ तक पहुंचाने का काम करें। और कार्यकर्ताओं को एक भी अब कौन बूथ पर बैठेगा, कौन कहाँ निकालने पर रहेगा, व्यवस्था में कौन कौन कार्यकर्ता रहेंगे, नीचे तक कार्यकर्ता अपने अपने काम में लगे हुए हैं। जैसे जैसे तेईस चौबीस के बाद बस्ता अपना देंगे, उसके बाद पच्चीस को वोटिंग है। यही है कि भी ज्यादा से ज्यादा वोट निकालनी है, कोई वोट रहना जा है और लोगों में चाम भी है कि राष्ट्र का चुनाव है, राष्ट्र हित में चुनाव है, देश का चुनाव है और मोदी जी के नेतृत्व में हर व्यक्ति जाता है कि मोदी के नेतृत्व में वोट करे।
लगातार कांग्रेसी नेता हमलावर हैं बी जे पी पर, क्या कहेंगे?
नहीं, उन पर कहने के लिए कुछ नहीं है। अगर वो हमला नहीं बोलेंगे, जब तो तीस पैंतीस सीट रहेगी, पैंतीस है क्या है, तो लड़ाई जमानत की लड़ रहे हैं, कोई जीत की लड़ाई सरकार की लड़ाई तो है नहीं। और सारे देश में चार सौ पार लोग जो नारा है और लोग लगे हुए हैं, जितने नौजवान साथी हैं, नई वोट बनी है, वो भी सब मोदी जी को वोट देने वाले हैं। मेरा कहना है कि कांग्रेस के मित्रों का,
खड़गे जी भी आए हरियाणा दौरे पर रहे हैं और उन्होंने भी कहा है कि भ्रष्टाचार में नंबर वन है,
खड़गे जी को भी आना चाहिए और राहुल जी को भी आना चाहिए, सबको आना चाहिए, पूरे परिवार को आना चाहिए। काम है पार्टी का प्रचार प्रसार करेंगे तभी तो बी जे पी की और परसेंटेज बढ़ेगी। जितने हरियाणा में आएंगे उतनी परसेंटेज।
लेकिन भ्रष्टाचार के आरोप भी लगाए।
नहीं, भ्रष्टाचारी क्या भ्रष्टाचार का खुद भ्रष्टाचार में है, जो खुद भ्रष्टाचार में वो किस पर आरोप लगाएंगे? खुद ही भ्रष्टाचार में जो है, पार्टी का जन्म भ्रष्टाचार से इनका, ये क्या आरोप लगाएंगे?
क्या लगता है किस तरीके के नतीजे आने
ये बहुत बड़ी जीत होगी, ऐतिहासिक जीत होगी। आप घूम तो रहे हैं सब लोग, व्यक्ति आपको ज्यादा जो चुप है, साइलेंट है, सब मोदी को वोट देने वाले दे रहे हैं, मोदी को वोट दे रहे हैं।
वाले?
कुछ लोग हैं जो तरह का प्रचारबाजी करते हैं। आज सब लोग चाहते हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बहुत बड़ी जीत होगी, ऐतिहासिक जीत होगी, कृष्णपाल की बहुत बड़ी जीत होने वाली और हरियाणा में दस की दस लोकसभा सीट जीत।
तो हरियाणा में दस की दस लोकसभा सीट बी जे पी के खाते में जाएंगे, ऐसा दावा कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा की तरफ से किया गया है। फरीदाबाद से Haryana News के लिए राजेंद्र दहिया।